हेलो डियर वेलकम टू फीनिक्स एडू तो आज के वीडियो में हम डिसकस करने बाले हैं आईसो टॉपस आईसो बार्स आईसो न्यूट्रोंस आईसो डायफर्स एंड आईसो एक्सटर्स को तो देखो जब भी आपका टरम जो है वो आईसो आई तो आई-सो का मतलब होता है यह पी देखो, तो पी मतलब proton identical है, मतलब atomic number जो है वो identical है, ठीक है, आइसो बार्स में ये ए देखो, ए जो है वो mass number को represent करते हैं, तो यहाँ पर mass number जो है वो identical होता है, ISO electron तो electron number identical है, ISO neutrons मतलब यहाँ पर neutron number same है, ISO diverse जो है, वो क्या कहलाता है, तो यहाँ पर neutron and proton का जो difference जो है, वो same होता है, और ISO esters में number of atoms same होते हैं, and number of electron जो है, वो same होते हैं, clear है, तो अब हम इनकी bun by bun जो है वो study करते हैं, तो सबसे पहले हम study करेंगे isotopes की, तो isotopes का मतलब, those species having same atomic number, same atomic number but different mass number, ठीक है, तो वो हमारे क्या कहलाते हैं, isotopes कहलाते हैं, example देख लो जड़ा, hydrogen के तीन isotopes होते हैं, 1H1, 1H2 and 1H3, ठीक है, यह हमारे कहलाते हैं, proteum, deuterium, and tritium, ठीक है, तो proteum, deuterium and tritium, यह hydrogen के तीन isotopes होते हैं, जिसमें से आपका यह जो tritium isotopes है, यह radioactive होता है, तो tritium isotopes, जो है, वो क्या होता है, वो हमारा radioactive होता है, तो यह जो tritium है, यह radioactive है, और यह lightest radioactive element होता है, clear है, okay, proteum एक ऐसा element है, एक ऐसा isotopes हाइड्रोजन का, जहां पर neutron जो है, वो absent होता है, ठीक है, सारे element में neutron present होता है, एक यही ऐसा पागल element है, जिसमें neutron जो है, वो absent होता है, clear है, अगर हम carbon के isotopes देखें, तो 6 carbon 12, 6 carbon 13, 6 carbon 14, यह carbon के isotopes हैं, oxygen के देखें, तो 8 oxygen 16, 8 oxygen 17, 8 oxygen 18, अगर हम chlorine के isotopes देखें, तो chlorine 17 35, और chlorine 17 37, ठीक है, यह chlorine के isotopes हो गया, clear है, तो isotopes मतलब की atomic number same, और mass number जो है, वो different होते हैं, ओके, अगर atomic number जो है, वो same है, मतलब की proton same, मतलब की electron same, तो इसका मतलब है, कि इनकी chemical properties, जो है, वो same होती हैं, क्यों, यह proton number same, मतलब electron भी same होगा, और chemical properties, electron पर depend करती हैं, तो दूसरा point लिखेंगे, they have, same chemical properties, ठीक है, ना, तो इनकी chemical properties, जो है, वो क्या है, same है, but different, physical properties, तो chemical properties, जो है, क्योंकि electron number same होते हैं, ठीक है, और physical properties, different क्यों है, क्योंकि mass जो है, वो different, तो physical properties, प्रोपर्टीज भी different, किलियर हो गया, ओके, फिर अगला point, देखो ज़रा, अब चुकि इनकी chemical properties, same होती है, तो इनके, जो isotopic element है, मतलब, अगर हमें, 6 carbon 12, 6 carbon 13, and 6 carbon 14, को हमें separate करना है, तो ये chemical method से possible नहीं है, तो they cannot separated by the chemical method, clear है, इनको हम chemical method के द्वारा separate नहीं कर सकते हैं, ठीके ना, तो can't separate, by chemical method, fourth properties देखते हैं, एक isotopes जो है, वो बनता कैसे है, ठीके तो दो करन से बनता है, नमबर एक, अगर कोई species मान लीजी, हमने लिया uranium 92, 235, एक species है, एक alpha और 2 beta particle release कर दे, ठीके तो alpha particle जो होता है, 2he4 होता है, रिलीस कर दी, मतलब negative sign, तो 92 में से 2 चले गए, तो 90 बचा, और 35 में से 4 चले गए, तो 231 बचा, ठीके ना, तो हमारा 90 जो है, वो हमारा होता है, थोरिया, अब बीटा particles निकाल होगी, कितने 2 निकालना है, तो minus 1, बीटा 0, ये बीटा particle का symbol होता है, निकल गया मतलब negative sign, तो minus minus प्लस हो जाएगा, तो 90 ये 1 हो जाएगा, और ये 231, ठीक है, तो ये protectinium जो है, वो हमारा element बनेगा, और एक अलफा पार्ट, सॉरी, एक बीटा particles और निकाल दिया, तो फिर ये 92, और uranium होगा 92 तो, और 235, तो अगर कियोई species जो है, एक अलफा और दो बीटा पार्टिकल से release करता, एक अलफा और दो बीटा पार्टिकल रिमूब हो जाते हैं, तो फिर isotopes ही बनेगा, ठीक है ना, तो जो हमारा daughter element होगा, वो क्या होगा, वो isotope होगा, ठीक है ना, clear है, ओके, फिप्थ नंबर के अगर हम बात करें, अगर मान लीजिए, कोई एक element जो है, ये 92, 235 है, एब्सॉर्ब करता है एक neutron को, ठीक है ना, एक neutron एब्सॉर्ब कर लेता है, एक neutron को, तो क्या होता है, तो देखो ज़रा, 92, 0, तो ये 92 ही रहेगा, 235 और 1, 236, तो 92 atomic number किसका होता है, uranium को सिम्बल आएगा यू, तो इन दोनों में क्या relation है, ये दोनों हमारे क्या है, isotopes हैं, क्यों, क्योंकि atomic number सेम, और mass number जो है, वो different है, तो ये important होता है, जब एक, species जो है, एक alpha और 2 beta release करता है, तो isotope बनता है, और अगर एक species जो है, neutron को absorb करती है, तो भी हमारी जो है, वो isotopes जो है, बनेगी, clear है, अब देखो जरा, 6 number देखो जरा, chlorine, atomic number 17, और mass होता है 35, दूसरा chlorine, atomic number 17, और mass होता है 37, राइट, लेकिन क्लोरीन का average mass जो है, वो हम लेते हैं, 35.5, clear है, तो ये average mass 35.5, जो है, वो कैसे आया, ठीक है, इसको हला कि हम explain कर चुके हैं, some basic concept of chemistry में, लेकिन फिर भी आप देख लो, तो अगर हमें average mass निकालना है, ठीक है, तो average atomic mass, isotopic element का निकालना है, तो हमें क्या देखना पड़ेगा, हमको ये देखना पड़ेगा, कि ये दूनों element जो है, वो nature में किसी ratio मिलते हैं, तो ये nature में मिलता है, 75% और ये मिलता है, 25 percentage, ठीक है ना, तो percentage of first isotope into उसका atomic mass plus percentage of second isotope into उसका atomic mass upon total percent. अगर मान लिजिए, तीन isotopes होते हैं, तो फिर percentage of third isotope into atomic mass upon total percentage, ठीक है ना, तो देखो जड़ा, ये 75 into 35 plus, ये 25% है, और ये 37 है, और percentage तो 100 ही होता है, ठीक है ना, 75, 25, 100 करोगे, तो ये आपका आएगा 35.5, तो average isotopic mass जो है वो हम ऐसे जो है वो determine कर लेते हैं, फिर इसके बाद जो है, वो isotopic effect की बात करते हैं, तो isotopic effect में देखो जड़ा, अगर हम बात करते हैं, ये protium, deuterium and tritium की, ठीक है ना, तो अगर हम chemical activity की बात करें, तो जो lighter isotopic element होता है, वो ज़्यादा reactive होता है, chemically as compared to heavier isotopes से, ठीक है ना, तो ये हमारा isotopic effect कहलाता है, isotopic effect में, जो element जो है वो lighter होता है, वो chemically ज़्यादा active होता है, right, clear है, तो ये हमारा isotopic effect हो गया, फिर हम आगे बढ़ते हैं, और अब हम देखते हैं, isobars को, ठीक है ना, तो isobars में, मतलब जो भी हमारी species होती है, species having, same mass number, but different atomic number, ठीक है, या फिर protons, ठीक है, तो example देख लो, हमारा 6 carbon 14, and 7 nitrogen 14, ये दोनों क्या हैं हमारे, isobars है, ठीक है, mass number सेम है, और इसके बाद, हमारा देखो, argon 18, और ये 40, potassium 19, और इसका, isotopic element 40 होता है, और calcium 20, and 40, तो ये भी हमारे कैसे हो गए, ये isobars हो गए, ठीक है, तो mass number सेम हो, और atomic number different हो, तो ये हमारे isobars कैलाते हैं, अच्छा, अगर mass सेम है, तो इसका मतलब है, इनकी physical properties सेम होंगी, तो they have, same physical properties, physical properties जो है, वो सेम है, लेकिन, chemical properties different, ठीक है, बट, different chemical properties, they have different chemical properties, ठीक है ना, ओके, फिर इसके बाद, आगे बढ़ते हैं, अगर हम, third point की बात करें, एक isobars जो है, वो कैसे, generate होता है, कैसे बनता है, तो देखो जरा, कोई एक element हम ले ले लेते हैं, 1H3, यह हमारा radioactive element है, ठीक है, इससे जो है, वो एक beta particles, जो है वो निकल जाया, ठीक है ना, तो निकलने का साइन, निगेटिव, और बीटा पार्टिकल, माइनस बन, बीटा जीरो, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो 2HE, और यह बनेगा 3, तो मास तो सेम है, लेकिन, अटोमिक नंबर क्या हो गया, डिफ्रेंट हो गया, तो दोनों में क्या रिलेशन है, यह दोनों हमारे क्या होंगे, आईसो बारिक होंगे, ठीक है ना, तो रिमूबल औफ वन बीटा पार्टिकल्स, एक बीटा पार्टिकल्स का रिमूब होने से, जो है वो हमारा, क्या बनेगा, जो हमारी डॉक्टर एलिमेंट बनेगा, वो क्या बनेगा हमारा, आईसो बार बनेगा, ठीक है, तो यह तो हमारा बीटा पार्टिकल्स होता है, एंड दूसरा है पॉजिट्रॉन, ठीक है ना, तो रिमूबल औफ पॉजिट्रॉन, ये बेटा पार्टिकल का जस्ट अपोजिट पार्टिकल होता है इसमें माइनस बन होता है, यहाँ पर प्लस बन और ई जीरो या प्लस बन पी नॉट ऐसा बूल सकते हो, ठीक है? तो यह हमारा क्या होता है? पॉजीक्ट्रों होता है तो 1H3 और निकल गया तो नेगेटिव साइन प्लस 1 E0 तो क्या हो जाएगा ये 2HE इसको इधर नहीं प्लस 1 E0 तो ये बचेगा 5 और ये आएगा आपका 14 ही रहेगा तो 5 किसका होता है इस बोरॉन तो एक पॉजिट्रोन के इमेशन से जो है वो हमारा क्या बनता है ? आई सो बार जो है वो बनता है किलिकर है ? okay तो ये हमारे आई सो बारिक अलीमेंट हो गए अब हम आगे बढ़ते हैं तो आगे देखो किया आता है आईos तो निष्टित तोर पे स्पिसिस है विंग से मिलेक्ट्रॉन ठीक्वे Ps be तो जहां भी लेक्ट्रोन सेम होगा वो हमारी आइसो एलेक्ट्रोन की स्पीसीज होगी ओके आगे देखो जड़ा एक्जामपल देखते हैं हमारे पास यह है नियोन ठीक है इसका अटमिक नमबर होता है टैन तो इसमें एलेक्ट्रोन्स देख लो जड़ा 10 एलेक्ट्रोन्स होते है और मास होता है 20 ठीक है अब नियोन के बाद आता है सोडियम प्लस बून इसमें 10 एलेक्ट्रोन्स होते हैं Magnesium plus 2 इसमें 10 Electrons होते हैं, Aluminium plus 3 इसमें 10 Electrons होते हैं, Silicon plus 4 इसमें भी 10 Electrons होते हैं, ठीक है ना, अगर हम पीछे जाएं तो Fluoride Ion इसमें 10 Electrons होते हैं, Oxide Ion इसमें 10 Electrons होते हैं, ठीक है, Nitride Ion इसमें 10 Electrons होते हैं, और Carbide Ion इसमें भी 10 Electrons होते हैं, राइट, तो इलेक्ट्रोन्स जो है वो हमारे जब सेम होते हैं तो यह सभी जो है आपस में रिलेट कर रहे हैं यह आपस में क्या रिलेशन है यह हमारे आईसो इलेक्ट्रोनिक्स है ठीक है ना तो यह आईसो इलेक्ट्रोनिक्स हो गई इसके बाद देखो जरा आर्गन ठीक है आर्गन 18 तो अगर हम 18 एलेक्ट्रोंस आरगन में हैं आरगन के बाद जो है क्या आएगा potassium plus 1 calcium plus 2 scandium plus 3 and titanium plus 4 तो इसमें 18 एलेक्ट्रोंस जो है वो सभी में है तो ये हमारे क्या हो गए अगर हम पीछे की तरब जाए तो ये आपका बनेगा chloride iron ये sulfide iron ये आपका phosphide iron ठीक है तो इसमें 18 electron है इसमें 18 electron है और इसमें 18 electron है तो इन में relation है वो किसका है ये isoelectronic species है ठीक है तो electrons जो है वो क्या है हमारे same है electron number same होते हैं तो species जो है वो isoelectronic होती है clear है तो ये हमारे isoelectrons कहलाते है आगे देखो जरा iso neutrons की बात करते हैं ठीक है तो यहाँ पे क्या होता है species having same neutrons तो 1H3 and 2HE4 ठीक है तो इसमें neutron जो है वो क्या है that is the atomic mass और atomic number ठीक है का difference neutron कहलाता है तो 3-1 तो ये हो गया 2 इसमें देखो जरा neutron number same है मतलब A-Z ठीक है तो ये 4-2 तो ये 2 clear है तो iso neutrons में हम कह सकते है कि आपका जो है वो A-Z difference जो है वो कैसा है same है तो iso neutrons कहलाता है ठीक है ओके भाई अब देखो जरा इसमें 1 proton है इसमें 2 proton है तो proton proton का difference देखो जरा ठीक है ये क्या है आपका 2-1 तो ये क्या है 1 ठीक है और atomic number का difference देखो जरा ये 4-3 किता हो जाएगा ये 1 तो अगर proton proton का difference और atomic number atomic number का difference same है तो हमारा iso neutrons जो है वो बनता है क्लियर है तो ये हमारा जो है वो आईसो neutron बनेगा अब देखो जरा अब 1 H3 and 2 HE4 ये हमारा example है ठीक है और अगर हम एक और ले लें तो 6 carbon 14 ठीक है तो इसमें neutron जो है वो 8 है ठीक है ना और oxygen 8 16 यहां भी neutron जो है वो 8 है clear है ओके तो इन दोनों में क्या relation है ये दोनों हमारे जो है वो isoneutrons है तो यहां पर देखो proton proton का difference तो ये 8 minus 6 तो ये कित्ता हो गया ये 2 ठीक है और atomic number atomic number का difference देखो जरा ठीक है तो 16 minus 14 तो ये difference भी आपका 2 हो क्या राइट तो प्रोटोन प्रोटोन का difference और atomic number atomic number की जगे आप क्या सकते थी nucleon difference मतलब proton प्लस neutron का sum जो है वो nucleon कहलाता है तो proton प्लस neutron का sum मतलब proton number difference and nucleon number difference अगर same है तो species जो है वो हमारी क्या कहलाएगी isoneutrons कहलाएगी तो proton प्लस neutron का जो sum होता है इसको ही हम बोलते है nucleons ठीक है ना तो यह हमारा nucleon कहलाता है आगे बढ़ते हैं फिर होता है हमारा isodipers तो isodipers जो है वो क्या होता है तो देखो जरा इसको हम बड़े सीधे तरीके से समझा सकते हैं कि एक मानलीजी आपका radioactive element है 6 carbon 14 ठीक है इससे आप एक alpha particles जो है वो release कर दो तो releasing का sign negative हो गया 2he4 यह alpha particle हो गया ठीक है ना यह alpha particle एक alpha particle remove करा दो release कर दो तो क्या बचेगा देखो जरा यह 4 और उपर बचेगा 10 4 atomic number किसका होता है 4 atomic number जो है वो beryllium का होता है तो इन दोनों में जो relation होगा यह जो daughter nuclei है यह parentic nuclei यह दोनों आपस में ISO diaper कहलाएंगे ठीक है ठीक है यह हमारे ISO diaper कहलाते है अब देखो जरा यहाँ पर हमें differences जो है वो चेक करने हैं तो यहाँ पर neutron proton का difference देख लो जरा तो neutron है हमारे यहाँ पर 8 neutron होंगे and proton कितने है यहाँ पर 6 तो neutron proton का difference है यहाँ पर 2 यहाँ पर neutron proton का difference देख लो जरा कितना है यह neutron होगे यहाँ पर कितने हो जाएंगे 6 6 neutron है और proton होगे 4 तो यह difference आएगा आपका 2 तो neutron proton का difference neutron proton का difference जो है अगर सेम आता है तो ISO diaper होते हैं ठीक है ना तो ISO diaper का होते हैं जब हमारा neutron proton का difference जो है वो parenting and daughter nuclei में जो है वो सेम होँ तो हमारे क्या होगे वो ISO diaper होते हैं अब देखो जरा यह दो परेंटिंग nuclei है इन में हम proton proton का difference देख लेंगे तो proton कितना है इसमें 6 और इसमें 4 तो यह difference आया 2 ठीक है और इन में neutron neutron का difference देख लेंगे तो neutron जो है neutron इधर पे है 8 और इसमें है neutron जो है वो 6 तो यह difference भी आपका क्या आया सेम आया तो species जो है वो हमारे क्या होगी ISO diaper होगी तो आपको पहले जो है वो ISO diaper जो है वो पता लगा लेने हैं एक alpha particle निकाल के और फिर आपको यह differences जो है वो बता दे दे हैं ठीक है neutron proton का difference same ISO diaper ठीक है तो दोने species में अगर दोने species में proton proton and neutron neutron का difference same तो हमारे ISO diaper के लाएंगे क्लियर है एक example और देख लेते हैं uranium 92 235 ठीक है इससे हम क्या करते हैं एक alpha particles जो है वो निकाल देते हैं ठीक है ओके तो यह बचेगा हमारा 90 और उपर बचेगा 231 90 atomic number होता है thorium का ठीक है अच्छी बात है अब देखो जरा इसमें neutron and proton का difference देखना है और इधर भी neutron proton का difference देखना है तो neutron इसमें कितने होंगे तो 235 और यह 92 तो यह 3 ठीक है और यह 9 से यह 4 और यह 1 ठीक है और यह 231 और यह 90 तो यह 1 4 और यह 1 ठीक है तो 141 minus 90 और यह होगा 143 minus 92 ठीक है ना तो यह 1 और ये 5 किलियर है ये भी हमारा 51 तो neutron proton का difference जो है वो same है तो हमारे आईसोडाइफर कहलाएंगे ये relation आईसोडाइफर का है ठीक है अगर हम बात करते है proton proton difference की तो proton 92 और ये आपका 90 तो ये तो हो गया कितना 2 ठीक है और neutron neutron difference देख लेते है तो 143 माइनस 141 तो ये भी 2 आया तो proton proton and neutron neutral difference तो हमारे क्या हो जाते है आईसोडाइफर हो जाते है किलियर है अब हम फिर से आगे बढ़ते है आपका आईगा आईसोडाइस्टर्स तो आईसोडाइस्टर्स कहके लाते हैं तो देखो ज़रा यहाँ पे हम एक species ले लेते हैं CO2 और ले लेते हैं N2O ठीक है अब इसमें अगर हम atoms की बात करते हैं तो इसमें 3 atoms हैं और इसमें भी 3 atoms हैं अगर हम electrons की बात करते हैं तो carbon में 6 electron oxygen में 8 into करोगे 2 ठीक है ना तो 16 और 6 किता हो गया 22 electrons ठीक है इसमें देखो nitrogen में 7 into 2 प्लस oxygen में 8 ठीक है तो 14 और 8 किता हो गया 22 तो अगर species जो है number of atom same and number of electron same तो इन दोनों में जो relation होगा वो दोनों हमारे क्या कहलाएंगे iso-diverse कहलाएंगे clear है c6 h6 ठीक है atom यहाँ पर कितने है atom यहाँ पर 6 और यह 6 12 atoms है ठीक है ठीक है यह बेंजीन है और यह हमारी इन और ग्रिक बेंजीन के लाती है इसमें number of atoms कितने हैं 12 atoms है अगर हम यहाँ पर number of electrons की बात करते हैं तो carbon में 6 electron होते हैं तो 6 into 6 plus 1 into 6 तो यह 36 हो गया और यह 6 add कर दोगे तो यह 42 electrons हो जाएंगे यहाँ पर boron में के electron होते हैं तो boron में होते हैं 5 electron into 3 nitrogen में होते हैं 7 into 3 और hydrogen 1 into 6 ठीक है ओके into 6 कर दोगे तो यह 15 plus 21 plus 6 ठीक है ना तो 6 और 7 और 7 और 5 12 ठीक है फिर यह 3 और 1 4 तो 42 electrons इसमें और 42 electrons इधर पी तो यह दोनों में क्या relation है यह हमारे क्या हो जाएंगे यह ISO esters हो जाएंगे क्लियर है तो बस यह हमारे जो है वो कुछ important term थे Thank you so much for watching this video अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पी चैनल को सब्सक्राइब करें Thank you once again for watching this video.